नमस्कार साथियों, मैं जोगेंद्र स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने परिवार SSC MAKER में। आज जो बच्चे क्लास ले रहे हैं उन सभी के लिए गुड मॉर्निंग, सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आज की जो आपकी क्लास है ये रिकॉर्डेड क्लास है। मुझे ज़रा ऑफिस की मीटिंग की वजह से दो दिन के लिए बाहर जाना पड़ रहा है, इसलिए ये जो आपकी दो दिन की क्लासेस हैं ये रिकॉर्ड है, रिकॉर्डेड हैं, ये रिकॉर्ड करके जा रहा हूँ इन्हें। इसके बाद जो क्लासेस आपकी स्टार्ट होंगी वो लाइव क्लासेस चलेंगी। तो ये जो दो दिन की क्लासेस हैं ये आपकी रिकॉर्डेड क्लासेस हैं। तो आज की क्लास के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि आज की क्लास में आज आपके लिए क्या है। देखिए, अब तक हमने इसमें क्या किया था क्रैश कोर्स में, अब तक जो हमने किए थे ग्यारह साल के जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे, दो जो ग्यारह दो हज़ार दस से लेके दो हज़ार उन्नीस तक जो क्वेश्चंस आए थे, जो पेपर आए थे, उन्हें हमने एक एक करके सॉल्व किया था। उसके बाद उन्हीं पर आधारित हमने मॉक टेस्ट बनाए थे जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे, जो आपके SSC GD के आधार पर ही उन्हें मॉडिफाई किया गया था, उन्हें बनाया गया था, जिससे कि आपको जीडी जो SSC GD का जो आपका स्तर है उससे वो मैच कर सके। और उसी की श्रृंखला में जो है आज हम अगला जो आपका मॉक टेस्ट है वह देखेंगे। आज की जो आपकी क्लास है ये सत्ताईसवीं क्लास है। तो याद रखिएगा जो हमारी जो मॉक टेस्ट हो रहा है या जो हमारे क्रैश कोर्स चल रहा है उसकी ये जो है सत्ताईसवीं क्लास है। तो चलिए आज की क्लास को प्रारंभ करते हैं। और प्रारंभ करते समय जो आपका जो पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर वो यह है, कपड़ा का पर्यायवाची बताइए। आपको बताना है जो शब्द है कपड़ा, कपड़ा का पर्यायवाची है, कपड़ा का पर्यायवाची क्या है यह आपको बताना है। चलन, बसन, गगन और जंगल। आपको बताना है कि कपड़ा का पर्यायवाची कौन सा है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपने देख ही लिए होंगे, और आपको बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। तो इसका जो सही जवाब है यह है बी, यानी कि बसन। कपड़ा का पर्यायवाची है बसन, और इसके जो अन्य पर्यायवाची हैं जैसे वस्त्र, चीर, जैसे आपने सुना वस्त्र हरण, चीर हरण, तो जो चीर है ये भी वस्त्र का पर्यायवाची है। पोशाक भी होता है इसका पर्यायवाची। तो ये जो तीन चार पर्यायवाची हैं इन्हें जो है आपको याद रखने हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है ये आपकी स्क्रीन पर। अगला प्रश्न है, आडंबर बहुत किंतु वास्तविकता कुछ नहीं के लिए लोकोक्ति क्या होगी, यह आपको बताना है। जैसे अब तक आपसे पूछा गया था कि आपको मुहावरा दे दिया जाता था और उसका अर्थ पूछा जाता था, अब आपको जो है एक लोकोक्ति दे दी गई है और आपसे उसका अर्थ पूछा है। आपको बताना है कि ये जो लोकोक्ति है आडंबर बहुत किंतु वास्तविकता कुछ नहीं के लिए सही लोकोक्ति क्या है, ये आपको बताना है। आंख का अंधा नाम नयन सुख, ऊंची दुकान फीका पकवान, ऊंट के मुंह में जीरा, खोदा पहाड़ निकली चुहिया। ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको बताना है आडंबर बहुत किंतु वास्तविकता कुछ नहीं के लिए जो लोकोक्ति है इसके लिए सही लोकोक्ति क्या है, ये अर्थ है, इसके लिए सही लोकोक्ति आपको बतानी है। तो इसका जो सही जवाब है यह है बी, ऊंची ऊंची दुकान फीका पकवान। ये सभी प्रश्न जो आज आप कर रहे हैं, ये सभी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। सभी जो प्रश्न है ये किसी न किसी एग्जाम में एसएससी के या किसी अन्य एग्जाम में जिसमें भी हिंदी पूछी जाती है उनमें ये सारे प्रश्न आए हुए हैं और इन प्रश्नों को जो है हम आज सॉल्व कर रहे हैं। तो याद रखिएगा ये सारे प्रश्न आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये सभी आपके। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कुंदन का पर्यायवाची होगा। शब्द दिया गया है आपको कुंदन और आपको जो है इसका पर्यायवाची बताना है। हेम दुश्मन मतंग स्वजन, हेम दुश्मन मतंग स्वजन क्या है इसका सही पर्यायवाची, यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा यह हो जाएगा ए, यानी कि हेम। इसके अलावा जो इसके अन्य पर्यायवाची वो हैं जैसे सोना, स्वर्ण, ये जो है इसके अन्य पर्यायवाची हो जाएंगे। कुंदन, हेम, सोना, स्वर्ण और इसके अलावा एक हाटक, हाटक, हाटक भी जो है इसका एक पर्यायवाची है। तो जो आपको याद रखने शब्द याद रखने हैं आपको कुंदन, हेम और हाटक, ये तीन शब्द आपको याद रखने। उम्मीद है इन तीनों में से कोई भी एक क्वेश्चन जो है किसी एक को क्वेश्चन के फॉर्म में और किसी दूसरे को जो है आंसर के फॉर्म में देकर आपसे क्वेश्चन के बारे में पूछा जा सकता है। तो आपको जो है हाटक, हेम और कुंदन जो शब्द हैं ये याद रखने, याद रखिएगा ये जो प्रश्न है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। हम जो सॉल्व कर रहे हैं हम कर रहे हैं SSC GD का जो मॉक टेस्ट है जो बनाया गया है और इस मॉक टेस्ट में जो आपके क्वेश्चंस हैं ये सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। क्या हैं? आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। ये सभी क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में कहीं ना कहीं आपसे पूछे गए हैं। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये जो प्रश्न है आप इन्हें अगर गलत करें तो इन्हें जो है आपको लिखकर भी रखना है, जिससे कि किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आपको रिवीजन करने के समय ना हो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है केतु शब्द का पर्यायवाची है। केतु शब्द का पर्यायवाची है राहु, नाग, अंशुक, अंशुक ध्वज। आपको बताना है इन चार में से कौन सा जो है केतु का पर्यायवाची है। आपको बताना है जो शब्द है केतु जो यहां लिखा हुआ है इसका पर्यायवाची क्या है। राहु, नाग, अंशुक, ध्वज कौन सा है यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है यह है डी, ध्वज। इसके अलावा झंडा, केतु, नो, केतु, ध्वज, झंडा, ये तीन जो हैं इसके पर्यायवाची हैं, इसे जो है आपको याद रखना है। पताका, जैसे पताका फहराते हैं ना, ध्वज फहराते हैं, पताका, निशान, इसको भी जो है आपको याद रखना है। याद रखिएगा ये जो शब्द है निशान, निशान शब्द आपको याद रखना है। निशान, ध्वज, केतु, झंडा, पताका इनका पर्यायवाची है, तो इसके बारे में भी याद रखना है। इंपॉर्टेंट जो शब्द है इसमें वो है निशान, केतु और बाकी तो तीनों को आपको पता ही है। निशान और केतु ये दो शब्द आपको याद रखने हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट शब्द हैं, इनसे आपको क्वेश्चन बनाकर इनका पर्यायवाची आपसे पूछा जा सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये, इन्हें याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये, निष्फल ना होने वाला कहलाता है। निष्फल ना होने वाला कहलाता है। निश्चित, सही, सटीक और अमोघ, ये चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, आपको बताना है निष्फल ना होने वाला क्या कहलाता है। निष्फल ना होने वाला क्या कहलाता है? निश्चित, सही, सटीक, अमोघ। तो इसका जो सही जवाब है वह है डी, अमोघ। आपको याद होगा महाभारत में जो है कर्ण के पास अमोघ शक्ति थी जो कि इंद्र ने उसके कवच कुंडल के बदले उसे दी थी। तो जो अमोघ शब्द है यानी कि वो जो शक्ति थी उसकी, वो कभी निष्फल नहीं होती थी। तो अमोघ का जो अर्थ होता है वह होता है निष्फल ना होने वाला। तो इसे जो है आपको याद रखना है। ये सभी क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट हैं, सभी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, तो इन्हें जो है आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है अवर। अवर का विलोम शब्द है लघु, प्रवर, सुबर, कनिष्ठ। ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आपको बताना है, विलोम शब्द बताना है आपको। अवर का विलोम शब्द क्या होगा? लघु, प्रवर, सुबर, कनिष्ठ, क्या होगा अवर का विलोम? तो इसका जो सही जवाब है वह हो जाएगा प्रवर। इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा प्रवर। अवर का जो पर विलोम है, अवर का जो विलोम है वह हो जाएगा प्रवर। तो आपको जो है इसे याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है यह आपकी स्क्रीन पर, जो छाती के बल गमन करता हो, जो छाती के बल गमन करता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। यह है प्रश्न, जो छाती के बल गमन करता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है, यह आपको बताना है। भूचर, उरग, उदरचर, अचल, कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा यह आपको बताना है। जो छाती के बल गमन करता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा है? भूचर, उरग, उदरचर, अचल, कौन सा इसका सही जवाब होगा आपको यह बताना है। तो इसका जो सही जवाब है यह है उरग। क्या है? उरग, जो छाती के बल गमन करता है, जैसे सांप, सांप को भी जो है उरग कहा जाता है, ठीक है। तो जो छाती के बल गमन करता है उसे कहते हैं उरग। याद रखिएगा, जो छाती के बल गमन करता है उसे कहते हैं उरग। इस शब्द को जो है आपको याद रखना है। ये जो क्वेश्चंस हैं जो आज हम कर रहे हैं, ये सभी क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट हैं, प्रीवियस ईयर में आपसे पूछे गए हैं। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है अकाल का विलोम है। आपको बताना है शब्द अकाल का क्या विलोम होगा। जो अकाल शब्द है इसका क्या विलोम, विलोम होगा, यह आपको बताना है। दीर्घकाल, सुकाल, वर्तमान, निवर्तमान, कौन सा जो है अकाल का विलोम होगा यह आपको बताना है। याद रखिएगा, हम SSC GD का मॉक टेस्ट कर रहे हैं। SSC GD का जो है हम मॉक टेस्ट कर रहे हैं और ये जो टेस्ट है इसमें सारे क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर के हैं। सारे क्वेश्चंस जो है आपसे प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। इस बात को जो है आपको याद रखना है। चलिए इसका सही जवाब होगा, इसका सही जवाब है सुकाल। क्या है? सुकाल। दीर्घकाल किसका विलोम है? यह है लघुकाल का विलोम। किसका? लघुकाल का विलोम। और वर्तमान का विलोम है निवर्तमान। वर्तमान का विलोम होगा निवर्तमान, आपको इसे भी जो है याद रखना है। वर्तमान का विलोम है निवर्तमान, दीर्घकाल का है लघुकाल और अकाल का है सुकाल। यह प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है। प्रश्न के साथ साथ इसके ऑप्शंस भी आपके लिए उतने ही इंपॉर्टेंट हैं। इस बात को जो है आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये जो क्लास है पसंद आ रही होगी। अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो आप इसे शेयर कीजिए, इस क्लास को जो है लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा जो है, और जो बच्चे इस क्लास से आज जो आज जो इस चैनल पर या इस क्लास में जो बच्चे इस चैनल पर नए जुड़े हैं उन्हें जो है इस क्लास को जो है इस चैनल को जो है Subscribe भी करना है, तो उसके बारे में भी जो है आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? पृष्ठ, प्राप्त, प्रदर्शनी, ब्रजभाषा। आपको बताना है इन चार में से किसकी जो वर्तनी है वह शुद्ध है, आपको यह बताना है। किसकी वर्तनी जो है यह शुद्ध है, यह आपको बताना है। देखिए पृष्ठ जो है यह ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। पर्याप्त जो है ये ऐसे लिखा जाता है और प्रदर्शनी जो है यह ऐसे लिखा जाता है। तो इसका जो सही जवाब है यह है डी, क्योंकि ब्रज भाषा जो है इसी प्रकार लिखा जाता है। यह प्रश्न भी जो है आपका इंपॉर्टेंट है। प्रश्न के साथ साथ इसके ऑप्शंस भी इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये सभी जो प्रश्न है या इसके जो ऑप्शंस दिए गए हैं ये आपसे शुद्ध वर्तनी के रूप में कई बार आपसे पूछे गए हैं, तो इस बात को जो है आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपकी स्क्रीन पर प्रश्न है असीम का विलोम है। यहां भी आपको जो है विलोम बताना है। शब्द है असीम, इसका विलोम आपको बताना है। ससीम, सीम, सुसीम, सुकंचित।
संकुचित, सॉरी संकुचित। अब आपको बताना है इसमें इसका विलोम क्या होगा। असीम शब्द का विलोम क्या होगा यह आपको बताना है। ससीम, सीम, सुसीम, संकुचित क्या जो है इसका विलोम होगा यह आपको बताना है। कमेंट में आपको लिखना है कि असीम का जो विलोम है वह क्या होगा। तो इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा ए, यानी कि ससीम। ससीम याद रखिएगा, सुसीम नहीं होगा। गलती से अगर आप इसमें सुसीम लगा के आए तो सुसीम जो है इसका सही जवाब नहीं होगा। असीम का जो विलोम हो जाएगा वह हो जाएगा ससीम। असीम का एक अर्थ जो एक पर्यायवाची वह होता है असंख्य, इसे भी जो है आपको याद रखना है, या अनगिनत, या फिर अनगिनत आपको जो है ये याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपकी स्क्रीन पर, जो पहले कभी नहीं सुना गया, जो पहले कभी नहीं सुना गया, जो पहले कभी नहीं सुना गया वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? अनुश्रुति, स्मृति, अनसुना, अबु अश्रुत पूर्व। आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। अनुश्रुति, स्मृति, अनसुना और अश्रुत पूर्व, कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा आपको यह बताना है। वाक्यांश क्या है? जो पहले कभी नहीं सुना गया, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा डी, अश्रुत पूर्व। अश्रुत पूर्व यानी कि जो पहले नहीं सुना गया। ठीक है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपका वह हो जाएगा डी, अश्रुत पूर्व। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। याद रखिएगा ये जो प्रश्न है जो आज आप कर रहे हैं ये सभी प्रश्न जो है आपके इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए, आपको बताना है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन आपको करना है। अधिकारियों ने कागजात पर निरीक्षण किया, कागजात का निरीक्षण किया, अधिकारियों ने कागजात का परीक्षण किया, अधिकारियों ने कागजात की जांच की, अधिकारियों ने कागजात का अन्वेषण किया। आपको बताना है कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा। आपको शुद्ध वाक्य पूछा है, ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। ये अधिकारियों ने कागजात का निरीक्षण किया, अधिकारियों ने कागजात का परीक्षण किया, अधिकारियों ने कागजात की जांच की और अधिकारियों ने कागजात का अन्वेषण किया। अब आपको बताना है इसका सही जवाब क्या होगा। तो इसका जो सही जवाब है यह है सी। देखिए कागजात की जो है जांच की जाती है और बाकी के जो शब्द हैं जैसे निरीक्षण, परीक्षण या अन्वेषण, ये थोड़े ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में आ जाते हैं, मतलब बड़े जो कुछ जिसका निरीक्षण वगैरह किया जाता है, मतलब ये जो निरीक्षण, परीक्षण और अन्वेषण जो शब्द हैं ये आपके ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में आते हैं। जैसे मिसाइल का निरीक्षण किया, जो व्यवस्था उसका परीक्षण किया या अन्वेषण किया। लेकिन जो कागजात वगैरह जैसे ये जो छोटे छोटे शब्द हैं इनके लिए जो है सही जवाब जो हो जाता है वह हो जाता है जांच, क्योंकि यहाँ परीक्षण, निरीक्षण और अन्वेषण का जो शब्दों का जो प्रयोग है यह अनुचित है, इसे जो है आपको याद रखना है। तो इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा सी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए कच्चा चिट्ठा खोलना।
कच्चा चिट्ठा खोलना उप, का उपयुक्त अर्थ है। अब आपको जो है एक लोकोक्ति दी गई है, आपको बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। कच्चा चिट्ठा खोलना का उपयुक्त अर्थ क्या होगा? सारा भेद खोल देना, कच्चे काम को पक्का करना, भेद छिपाना, कान का कच्चा होना, क्या जो है इसका सही जवाब होगा यह आपको बताना है। ये आपको जो लोकोक्ति दी गई है, कच्चा चिट्ठा खोलना, आपको इसका उपयुक्त अर्थ बताना है। तो इसका जो सही जवाब है यह है ए, सारा भेद खोल देना। जैसे आपने नहीं सुना, जैसे कोई क्रिमिनल पकड़ा जाता है तो कहता है इसका सारा कच्चा चिट्ठा खोल दिया गया या सारा कच्चा चिट्ठा खुल गया है, यानी कि उसके जितने भी भेद थे वो सारे खुल गए, सारे भेद जो हैं वो प्रकट हो गए हैं। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा यह हो जाएगा ए। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए ये, एड़ियां रगड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? एड़ियां रगड़ना, देखिए याद रखिए ये जो प्रश्न है आपके ये इंपॉर्टेंट हैं, कई बार जो है आपसे एग्जाम में पूछे गए। रगड़, एड़ियां रगड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? एड़ियां साफ करना मतलब एड़ियां रगड़ना मतलब जमीन पर एड़ियां रगड़ना, पानी डाल के तो एड़ियां साफ करना, परिश्रम करना, बहुत दौड़ धूप करना और परेशान करना, ये इसका कौन सा सही जवाब होगा? याद रखिए एड़ियां रगड़ना मुहावरे का अर्थ आपसे पूछा है, तो इसका जो सही जवाब है यह है सी, बहुत दौड़ धूप करना। एड़ियां रगड़ना मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा बहुत दौड़ धूप करना। ठीक है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा बहुत दौड़ धूप करना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? देखिए अभी कुछ टाइम पहले आप शुद्ध वाक्य तलाश रहे थे, अब आपको तलाशना है अशुद्ध वाक्य। अब आपको बताना है कि ये जो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए इनमें से कौन सा अशुद्ध है। राजा सारा राज्य उसके लिए धाती था, ऐसी एकाध बात और देखने में आती है, इन दोनों में केवल यही अंतर है और मैं आपके दर्शन करने आया हूं। आपको बताना है इसमें कौन सा जो है सही जवाब होगा। इन दोनों में केवल यही अंतर है, यह जो है इस प्रश्न का सही जवाब है। कहने का अर्थ है सारा राज्य उसके लिए धाती था, यह वाक्य शुद्ध है। ऐसी एकाध बात और देखने में आती है, यह भी शुद्ध है। मैं आपके दर्शन करने आया हूं, यह भी शुद्ध है। देखिए इसमें जो जो वाक्य है सी, इसमें शब्द है इन दोनों में केवल और यही, तो दोनों का अर्थ तो एक ही हो गया ना, केवल और यही। तो इसमें जो शब्द है केवल, इसमें जो शब्द है केवल, इसका प्रयोग जो है अनुचित है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा या सही वाक्य हो जाएगा, इन दोनों में यही अंतर है। तो इसका जो सही जवाब है यह है सी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये, आपकी स्क्रीन पर। और जो बच्चे इस चैनल पर आज इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो उनको मैं बता दूं कि इसी यूट्यूब चैनल पर जो है एक क्लास होती है आठ बजे रोज शाम को, यह होती है मैथ और रीजनिंग की क्लास। यह मैथ और रीजनिंग की क्लास होती है और ये लेते हैं आपके अजय सर। अजय सर जो है आपको एकदम बेसिक से मैथ रीजनिंग पढ़ाते हैं, आपको समझाते हैं कि कैसे जो है क्वेश्चन को टैकल किया जा सकता है, आपको बताते हैं कि किस प्रकार जो है जो क्वेश्चंस हैं उन्हें सॉल्व कर सकते हैं, कैसे बिना पेन पेपर के जो है क्वेश्चंस को सॉल्व किया जा सकता है। ये सभी आपको जो है आठ बजे की क्लास में बताया जाता है। एक क्लास चलती है आपकी सुबह सात बजे और ये क्लास है आपकी करंट अफेयर और स्टैटिक जीके की। ये क्लास है आपकी करंट अफेयर और स्टैटिक जीके की। आप सभी जानते हैं कि जो वनडे एग्जाम्स हैं इनमें करंट अफेयर और स्टैटिक जीके कितना महत्वपूर्ण है। और ये जो क्लास आप अभी देख रहे हैं ये क्लास होती है रोज ग्यारह बजे लाइव। यह क्लास रोज ग्यारह बजे लाइव होती है, तो इस क्लास से भी जुड़ना मत भूलिएगा। इस क्लास में जो है आपके जीएस से संबंधित जो भी क्यूरी है, जो भी क्यूरी आपके जीएस से संबंधित है वह मैं सॉल्व कराता हूं रोज ग्यारह बजे सुबह लाइव आकर। ठीक है, चलिए प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? फिर से आपसे अशुद्ध वाक्य को पहचानने के लिए कहा गया है। आपसे कहा गया है कि कौन सा वाक्य अशुद्ध है, यह आपको बताना है। वाक्य है, यह एक गंभीर समस्या है, मुझे बड़ी भूख लगी है, मैंने राम से पूछा, वह घर गया। देखिए चारों वाक्यों को फिर से एक बार पढ़ते हैं। यह एक गंभीर समस्या है, वाक्य सही है। मुझे बड़ी भूख लगी है, यह गलत है। मैंने राम से पूछा, यह भी सही है। और वह घर गया, यह भी सही है। बी क्यों गलत है? बाकी के तीन सही है पर बी क्यों गलत है? देखिए इसमें लिखा है बड़ी भूख लगी है, मतलब कितनी बड़ी लगी है, इतनी बड़ी, इतनी बड़ी, इतनी बड़ी। या इसकी जगह हो सकता है मुझे बहुत भूख लगी है, तो इसका जो सही वाक्य हो जाएगा, जो व्याकरण के रूप से सही हो जाएगा, वह हो जाएगा मुझे बहुत भूख लगी है। तो अगर देखा जाए तो जो वाक्य अशुद्ध है वह है बी, और प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा यह हो जाएगा बी। यानी कि जो क्वेश्चन नंबर आपका सोलह है इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा बी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है यह आपके सामने प्रश्न है बहुव्रीहि शब्द की शुद्ध वर्तनी। देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका ये, ये जो शब्द है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। याद रखिएगा हम कर रहे हैं SSC GD का मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट कर रहे हैं और इस मॉक टेस्ट में जो है आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। जो प्रीवियस ईयर में आए हैं, एसएससी में आए हैं या अदर एग्जाम्स जिनमें हिंदी आती है उनमें जो क्वेश्चंस आए हैं उन्हीं को हम जो है आज डिस्कस कर रहे हैं।
प्रश्न जो शब्द है वह है बहुब्रीहि और इसका शुद्ध वर्तनी पूछी है। देखिए बहुब्रीह गलत है, बहुब्रीहि की पूछी है, ये भी गलत है, बहुब्रीहि ये वाला जो है यह शुद्ध है और बहुब्रीहि यह भी गलत है। तो इसमें जो शुद्ध वर्तनी के रूप में तीन अशुद्ध हैं वह है ए, बी और डी। जो शुद्ध है वह है सी। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा सी। बहुब्रीहि जो है इस प्रकार लिखा जाता है, तो इसे जो है आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न, अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए, वर्तनी की दृष्टि से शब्द का शुद्ध रूप कौन सा है? वर्तनी की दृष्टि से शब्द का शुद्ध रूप कौन सा है? बंदना, बंदना, बन, बंदना, बंदना। आपको बताना है कौन सा जो वर्तनी के रूप में शुद्ध है। ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आपको बताना है वर्तनी के मतलब जो हिंदी में वर्तनी है ना, जो आप लिखते हैं कि हिंदी के रूप में कैसे ये शुद्ध लिखा जाएगा, वह आपसे पूछा है। तो इसका जो सही जवाब है यह है बी, वंदना। वंदना ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, वर्तनी के रूप में जो इसका सही शुद्ध है रूप है वह है डी, वंदना। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए, इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? देखिए यहां आपसे पूछा है शुद्ध वाक्य कौन सा है। पहले पूछा था शुद्ध, फिर अशुद्ध पर आ गए थे हम, अशुद्ध तलाश रहे थे, अब फिर से हमें शुद्ध को तलाशना है। वाक्य दिए गए, ए सीता ने यह कहा, बी सीता ने यह कही, सीता यह कही, सीता यह कहा। आपको बताना है कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा। देखिए इसमें जो समस्या है वह इस वाक्य में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की है। ठीक है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के लिए यूज होने वाले शब्दों की है। देखिए सीता ने बात ने यह कहा, सीता ने यह कही, सीता यह कही और सीता यह कहा, ये तीनों जो हैं गलत हो जाएंगे। इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा ए, सीता ने यह कहा, सीता ने यह कहा। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा यह हो जाएगा ए। 19 जो क्वेश्चन है आपका, इसका सही जवाब हो जाएगा ए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में एक वाक्य अशुद्ध है। फिर से जो है आपको एक अशुद्ध वाक्य तलाशना है। हम लोग आपका आभार मानते हैं, तुमने उसे बैठने को क्यों नहीं कहा? अगले शनिवार को शीला छुट्टी पर रहेगी, वह कमरे में जाकर सो गया है। अब आपको बताना है कि इसका जो है सही जवाब क्या होगा। ये जो प्रश्न है आपका, इसका सही जवाब क्या होगा यह आपको बताना है।
हम लोग आपका आभार मानते हैं, तुमने उसे बैठने को क्यों नहीं कहा? अगले शनिवार को शीला छुट्टी पर रहेगी, वह कमरे में जाकर सो गया। देखिए डी जो है यह सही है, वह कमरे में जाकर सो गया। सी अगले शनिवार को शीला छुट्टी पर रहेगी, यह भी सही है। तुमने उसे बैठने को क्यों नहीं कहा, यह भी सही है। जो गलत है वह है ए, हम लोग। देखिए हम का मतलब ही हो गया एक से अधिक व्यक्ति, तो इसमें जो लोग शब्द है ना यह अनुचित है। हम आपका आभार मानते हैं, हम लोग जो वाक्य में प्रयोग हुआ है हम लोग, तो इसमें जो लोग शब्द है ये अनुचित है, जबरदस्ती जो है इसे इस वाक्य में प्रयोग किया गया है। तो इसका जो सही रूप हो जाएगा वाक्य का वह हो जाएगा हम आपका आभार मानते हैं। आपने भी यह जो प्रयोग किया होगा इस शब्द को या इस वाक्य को, तो कई बार आपने यही कहा होगा कि हम आपका आभार मानते हैं। ऐसा बहुत ही रेयर केस होगा कि आपने हम लोग कहा होगा। अगर आपने कहा है हम लोग, तो जो है आपका जो आपने वहां पर जो है हिंदी के रूप में अशुद्धि का अशुद्धि प्रदर्शित की है। इसका जो सही जवाब है यह है ए, हम लोग आपका आभार मानते हैं। अभी जो हमने एक से लेकर बीस तक जो क्वेश्चन किए, ये सभी क्वेश्चन हिंदी के थे। ये क्वेश्चन थे एक से बीस जो क्वेश्चन थे ये आपके हिंदी के क्वेश्चन थे। आपको कमेंट लिखकर बताना है कि आपके हिंदी के क्वेश्चन कितने सही हुए, एक से बीस तक आपके कितने हिंदी के क्वेश्चन सही थे, यह आपको बताना है। अब हम करेंगे ट्वेंटी वन से फोर्टी तक, ये हैं जीएस के क्वेश्चंस। किसके हैं? ये हैं जीएस के क्वेश्चंस और अब हम इन्हें करने वाले हैं। चीनी यात्री जिसने चीनी यात्री जिसने गुप्त काल में भारत की दशा का वर्णन किया, चीनी यात्री जिसने गुप्त काल में भारत की दशा का वर्णन किया है वह कौन सा है आपको बताना है। हुएनसांग, फायान, फनियन और Itsing. Chinese traveller who described the condition of India during the Gupta period, ये आपको बताना है। इसका सही जवाब क्या होगा? हुएनसांग, फायान, फानियन और इत्सिंग, कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा? तो इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा बी। इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा बी, फायान। फायान ने जो है गुप्त काल, क्योंकि जो फायान है यह चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय जो है भारत आया था और इसी समय जो है इसने गुप्त काल से के समय जो भारत की दशा थी उसके बारे में जो है अपने लेखों में वर्णन किया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, हिंदू देवी देवताओं को समर्पित सबसे प्राचीन मंदिर किसके काल का है? हिंदू देवी देवताओं को समर्पित सबसे प्राचीन मंदिर किसके काल का है? आपको बताना है। हिंदू देवी देवताओं को जो मंदिर समर्पित हैं उनमें सबसे प्राचीन मंदिर किसके काल का है?
कुषाण काल का है, गुप्त काल का है, शुंग काल का है या शक क्षत्रप काल का है? आपको बताना है किसका है। The oldest temple dedicated to Hindu gods and goddess belong to the period of Kushan period, Gupta period, Shunga period और शक क्षत्रप पीरियड। कौन सा जो है इसका सही जवाब है? तो इसका भी सही जवाब है गुप्त काल। गुप्त काल में जो है हिंदू देवी देवताओं से संबंधित मंदिर जो है वह बनने प्रारंभ हो गए थे और सबसे प्राचीन या सबसे पहला मंदिर का जो साक्ष्य है वह भी गुप्त काल में प्राप्त होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए, अकबर के समय मुगल साम्राज्य की पश्चिमोत्तर सीमा क्या थी? अकबर के समय मुगल साम्राज्य की पश्चिमोत्तर सीमा यानी जो मुगल काल था उसकी सबसे पश्चिम की सीमा कौन सी थी, यह आपको बताना है। पंजाब, हिंद कुश, काबुल और Sindh. What was the northern west boundary of the Mughal empire at the time of Akbar? Punjab, Hindu Kush, Kabul या सिंध, यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है यह है हिंदुकुश। हिंदुकुश है आज के अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में, जिस पर आजकल तालिबान का कब्जा है, ठीक है। तो जो है आज के अफगानिस्तान में जो है यह स्थित है। और जो इसके टाइम मतलब अकबर में जो मतलब मुगल काल थे, इनमें जो है अकबर तक या जहांगीर तक, जहांगीर तक जो है इनकी पश्चिमी सीमा जो है हिंदुकुश रही थी। शाहजहां के समय जब शाहजहां गद्दी पर बैठा उस समय जो है इनके हाथ से अफगानिस्तान निकल गया था, इनके हाथ से जो है अफगानिस्तान निकल गया था। तब इनकी जो पश्चिमी सीमा है यह पंजाब तक सिमट कर रह गई थी। तो आपको जो है इसके बारे में भी याद रखना है। पंजाब और उसके आगे का क्षेत्र मतलब जो पाकिस्तान है वहां तक अफगानिस्तान जो है इनके हाथ से निकल गया था। मेरे कहने का अर्थ मात्र इतना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, कौन सी मिट्टी, कौन सी मिट्टी भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लेटराइट मिट्टी? फिल इन द ब्लैंक्स है। Soil is the found in maximum quantity in India, red, black, alluvial और लेटेराइट। कौन सी मिट्टी जो है वह भारत में सर्वाधिक पाई जाती है? तो याद रखिए हम जो है कृषि प्रधान देश हैं। हम क्या हैं? कृषि प्रधान देश हैं। हमारा जो देश है वह नदियों का देश कहा जाता है और नदी जहां नदियां होती हैं वह अधिकतर जो है कौन सी मिट्टी पाई जाती है? पाई जाती है जलोढ़, उपजाऊ मिट्टी। तो हमारे भारत में जो सबसे ज्यादा मिट्टी पाई जाती है वह कौन सी है? एलुवियल या जलोढ़ मिट्टी। भारत में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी, आपको इसे याद रखना है। यह क्वेश्चन जो है आपके इंपॉर्टेंट हैं, सभी क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर में पूछे गए और एक बार नहीं पूछे गए हैं, कई बार ये प्रश्न जो है आपसे पूछे गए हैं, बार बार इन प्रश्नों को जो है आपसे पूछा गया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, इनमें से कौन सा विकल्प सही ढंग से मेल नहीं खाता है? आपको बताना है इनमें से कौन सा विकल्प जो है वह सही ढंग से मेल नहीं खाता है। यानी कि 1333 में इब्न बतूता भारत पहुंचा या पहुंचे, क्या ये सही है? अगला 1506 में गुरु नानक देव का जन्म हुआ, क्या यह सही है? 1290 में मार्को पोलो ने भारत का दौरा किया, क्या यह सही है? या चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा कालीकट में आया, क्या यह सही है? Which of the following option is not correctly matched? Thirteen, thirteen hundred thirty three Ibn Battuta reached India, fifteen hundred six birth of Guru Nanak Dev, twelve hundred ninety Marco Polo visited India, fourteen hundred ninety eight Vasco da Gama arrived in Calicut. कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा? तो इसका जो सही जवाब है वह है बी। इसका जो सही जवाब है यह है बी। गुरु नानक देव का जो जन्म है, जो सिख धर्म के पहले गुरु थे, इनका जन्म हुआ था 1469 यानी कि चौदह सौ उनहत्तर में। कहाँ हुआ था? तलवंडी में। कहाँ हुआ था? तलवंडी में। और तलवंडी कहाँ है? तलवंडी जो है आज के पाकिस्तान में स्थित है। जो तलवंडी है यह आज के पाकिस्तान में स्थित है। इसे जो है आपको याद रखना है। चलिए <clears throat> आगे देखते हैं। जो बच्चे हमारे साथ या जो बच्चे इस क्लास में अभी जुड़े हैं या जो बच्चे इस क्लास को पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए जो है एक न्यूज है या एक तरह से कहें एक इंफॉर्मेशन है, वो ये कि मैथ और रीजनिंग की क्लासेस जो हैं वह रोज रात आठ बजे इसी यूट्यूब चैनल पर चलती हैं। इसमें जो है आपको एकदम बेसिक से मैथ और रीजनिंग पढ़ाई जाती है। इसमें आपको बताया जाता है कि कैसे आप बिना पेन पेपर के जो है क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इसमें आपको बताया जाता है बेसिकली कैसे जो है आप इस जो क्लास है इसमें आपको बताया जाता है किस प्रकार जो है आप बिना पेन पेपर उठाए क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, कैसे जो है क्वेश्चन को टैकल करना चाहिए, किस प्रकार क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए, कौन कौन से कीवर्ड्स हैं जो आप क्वेश्चंस में पकड़ सकते हैं, ये सभी इस क्लास में पढ़ाए जाते हैं। याद रखिएगा आपका जो पेपर है या 25-25 क्वेश्चंस में या 25-25 मार्क में चार जगह डिवाइडेड है, जिसमें एक है मैथ, एक पार्ट है रीजनिंग। तो ये जो क्लास है आपकी 50 क्वेश्चन की क्लास है, याद रखिएगा। ये अकेली जो है आपको 50 नंबर प्रदान कराएगी। 25 है आपकी जीएस जिसमें आता है करंट अफेयर, स्टैटिक प्लस अन्य सब्जेक्ट्स, और 25 की हिंदी या इंग्लिश, जो भी जिसमें भी आप सूटेबल हो वह भाषा जो है आप चुन सकते हैं। तो ये है आपका Syllabus, उसमें बटे हुए नंबर। तो याद रखिएगा ये जो क्लास है आपकी आठ बजे की बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इसके अलावा एक क्लास जो है वह चलती है आपकी सुबह सात बजे, और इस क्लास में जो है आपको करंट अफेयर और स्टैटिक जीके के बारे में पढ़ाया जाता है, आपको करंट अफेयर कराया जाता है, आपको स्टैटिक जीके का जो कुछ पार्ट है वह भी इसमें कराया जाता है। और एक क्लास जो मेरी है जो होती है ग्यारह बजे, इसमें जो है मैं आपके जीएस से संबंधित जो भी क्वेश्चंस होता है, जो भी क्वेश्चंस होते हैं या जो भी क्वेरी आपकी होती है उसे सॉल्व करता हूं मैं ग्यारह बजे रोज सुबह लाइव आकर इसी यूट्यूब चैनल पर। तो मेरे साथ भी जो है ग्यारह बजे जुड़ना मत भूलिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? आपको बताना कौन सा अनुच्छेद है संविधान का जो यह कहता है कि जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति है वह राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है अनुच्छेद इक्यासी ए, अनुच्छेद उनसठ ए, अनुच्छेद पिचहत्तर ए, अनुच्छेद अस्सी ए। इंग्लिश में है which article of the Indian constitution states that the prime minister shall be appointed by president. Article 81 A, article 59 A, article 75 A, article 80 A. तो इस जो वाक्य है, ये जो प्रश्न है आपका, इसका जो सही जवाब है यह है सी, अनुच्छेद 75 ए। जो संविधान का अनुच्छेद 75 ए है वह बताता है या वह कहता है कि जो हमारे प्रधानमंत्री हैं इनकी जो नियुक्ति है, याद रखिएगा प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है, निर्वाचित नहीं होते हैं वो, मतलब निर्वाचन और नियुक्ति में जो है अंतर है, चुने जाते हैं पर जब वो पद पर बैठते हैं उस समय उनकी नियुक्ति होती है। चुना जाता है, पार्टी एक चुन के भेजती है कि इन्हें जो है नियुक्त करना है। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति है यह राष्ट्रपति करते हैं, अनुच्छेद 75 ए के तहत यह आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, निम्नलिखित में से किसने कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला? निम्नलिखित में से किसने कभी भी उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला? Morarji Desai, Devilal, BP Singh, Lalkrishna Advani. Who amongst the following never took over as the deputy prime minister of India? Morarji Desai, Devilal, BP Singh और लाल कृष्ण आडवाणी, कौन सा जो है इसका सही जवाब है? आपको इन चार ऑप्शंस में से देखकर बताना है, ये चार ऑप्शंस आपके सामने, इनमें से देखकर बताना है कि किसने जो है उप प्रधानमंत्री के पद पर या उनके कार्यभार नहीं संभाला है। तो इसका जो सही जवाब है यह है बीपी सिंह। बीपी सिंह जो है ये 1989 से 1990 तक पीएम रहे थे, यानी प्रधानमंत्री रहे थे, लेकिन ये कभी भी उप प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं। देवीलाल, लाल कृष्ण आडवाणी और मोरारजी देसाई ये तीनों जो है उप प्रधानमंत्री के पद पर रह चुके हैं। तो आपको जो है यह याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपकी स्क्रीन पर, कार्बन का वह अपरूप जो कार्बन का वह अपरूप जो विद्युत व ऊष्मा का सुचालक है और उत्तम लुब्रिकेंट भी है, यह आपको बताना है। कार्बन के उस अपरूप को आपको बताना है जो विद्युत व ऊष्मा का सुचालक है तथा उत्तम लुब्रिकेंट है। चारकोल, ग्रेफाइट, हीरा, lamp black. The the allotrope of carbon which is a good conductor of electricity and heat and is a good lubricant. कौन सा है? चारकोल, ग्रेफाइट, डायमंड और लैंप ब्लैक। तो ये जो क्वेश्चन है आपका, ये जो सामने आपके प्रदर्शित हो रहा है, इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है यह है बी, ग्रेफाइट। ग्रेफाइट जो है वह कार्बन का वह अपरूप है जो विद्युत का विद्युत व ऊष्मा का सुचालक है और उत्तम लुब्रिकेंट भी है। तो आपको जो है इसे याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, मौसम के दौरान, मौसम के दौरान देखिए यहां है रिक्त स्थान, ये यहाँ रिक्त स्थान है। मौसम के दौरान रबी फसल की खेती की जाती है, किस मौसम के दौरान? पतझड़, सर्दी, गर्मी, मानसून अथवा वर्षा। During the season rabi crop is cultivated, autumn, winter, summer, monsoon और रेन। आपको बताना है कौन सा जो है इसका सही जवाब है। आपको बताना है कि जो रबी फसल है इसकी खेती किस मौसम में की जाती है। पतझड़, सर्दी, गर्मी, मानसून तथा वर्षा या अथवा वर्षा, कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा? तो इसका सही जवाब है बी, यानी कि सर्दी। रबी फसल कौन कौन सी होती है ये आप देख लीजिए, जैसे होती है गेहूं, एक मिनट, गेहूं एक है, ज्वार, आलू, ये जो है ये आपकी रबी की फसलें हैं, तो इन्हें जो है आपको याद रखना है, ठीक है। सॉरी ज्वार नहीं है, जौ, जौ, गेहूं, जौ, आलू, चना, मटर, मतलब वो फसलें जो सर्दी में की जाती हैं और सर्दी खत्म होने के लगभग जो स्टार्ट होती है, जब होली आती है उस टाइम जो है इन फसलों को काटा जाता है। ये है आपकी रबी की फसल। गेहूं, जौ, आलू, चना, मटर, इन्हें भी जो है आपको याद रखना है। कई बार क्वेश्चंस जो है उसमें यह पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सी रबी की फसल है, कौन सी खरीफ की फसल है, कौन सी जायद की फसल है, तो आपको इन तीनों की जो फसलें हैं वह याद होनी चाहिए। आपको अगर याद नहीं है तो आप जो है इन्हें सर्च कर सकते हैं, इन्हें ढूंढिए और कुछ काम खुद से भी कीजिए, इन्हें ढूंढिए और लिख कर रख लीजिए कि जायद, रबी और खरीफ की फसलें कौन कौन सी हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए, अंतरिक्ष में प्रथम पुष्पित फूल पुष्प। देखिए यह प्रश्न भी जो है आपका इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न जो है आपका इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक का क्वेश्चन है ये, और यह प्रश्न इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार जो है आपसे यह क्वेश्चन पूछा गया है। अंतरिक्ष में प्रथम पुष्पित पुष्प कौन सा है? मतलब पहला फूल जो वहां पुष्पित हुआ था या फला फूला था। तो जीनिया, अर्नाल्डी, रेफलेसिया उपरोक्त में से कोई नहीं। The first flower in space is Zinnia, Arnoldii, रेफ रेफलेसिया और नन ऑफ द अबव। कौन सा जो है इसका सही जवाब है, यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है यह है ए, जीनिया। कौन सा? जीनिया। जीनिया पहला पुष्पित फल है, पुष्प है, पुष्पित पुष्प है अंतरिक्ष में जो कि पुष्पित हुआ था, या अंतरिक्ष में प्रथम पुष्पित जो पुष्प है वह है जीनिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने, महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने रिक्त स्थान अर्थव्यवस्था की वकालत की। आपको बताना है महात्मा गांधी द्वारा जो है कौन सी अर्थव्यवस्था की वकालत की गई थी। Mahatma Gandhi advocated fill in the blanks economy. कौन सी? स्थानीय यानी कि लोकल, केंद्रीकृत यानी सेंट्रलाइज्ड, विकेंद्रीकृत यानी डिसेंट्रलाइज्ड और ग्लोबल यानी कि ग्लोबल। कौन सी जो है इकोनॉमी की वकालत महात्मा गांधी जी ने की थी, यह आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वह है सी, विकेंद्रीकृत यानी कि डिसेंट्रलाइज्ड। कहने का अर्थ है महात्मा गांधी ने कहा था कि अगर गांव का विकास होगा, अगर गांव का विकास होगा तब देश का विकास होगा, तब देश का विकास होगा। यह महात्मा गांधी जी का कथन है और यह कथन प्रदर्शित करता है कि जो महात्मा गांधी थे उन्होंने विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था की विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था की जो है वह वकालत की थी या उसे एडवोकेट किया था। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है राज्यसभा में कितनी सीटें उत्तर प्रदेश से हैं? यह प्रश्न भी जो है आपका इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न भी जो है आपका इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। राज्यसभा में कितनी सीटें उत्तर प्रदेश से हैं? चालीस, इकतीस, बासठ, उनतीस। How many seats in Rajya Sabha are from Uttar Pradesh? Forty, thirty one, sixty two, twenty nine. कितनी सीटें जो हैं वह उत्तर प्रदेश से है, यह आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब है यह है बी, थर्टी वन। क्या है? Thirty one. कमेंट में लिखकर बताओ लोकसभा की कमेंट में लिखकर बताओ कि लोकसभा की कितनी सीटें उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए, काकोरी षड्यंत्र केस किस वर्ष में हुआ था? आपको ईयर बताना है कि जो काकोरी षड्यंत्र केस है, जो काकोरी षड्यंत्र केस है वह किस वर्ष में हुआ था। और जो बच्चे हमारे साथ अभी जुड़े हैं या जो बच्चे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उन्हें मैं बता दूं कि इसी चैनल पर जो है मैथ और रीजनिंग की क्लास चलाई जाती है आपकी, जो लेते हैं अजय सर। ये 50 नंबर की क्लास है लगभग, ये मानिए कि ये आपको एकदम 50 नंबर जो है पक्के कराकर देगी। और एक क्लास आपकी सुबह चलती है, सुबह 7 बजे, और ये क्लास है आपकी करंट अफेयर और स्टैटिक जीके की। ये क्लास है आपकी करंट अफेयर और स्टैटिक जीके की, जिसमें आपके वनडे एग्जाम से संबंधित करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके का पोर्शन जो है इसमें कवर कराया जाता है। और एक क्लास आपकी होती है सुबह 11 बजे, जो कि आप अभी ले रहे हैं, और यह जो क्लास है यह है आपके जीएस से संबंधित पोर्शंस की। आपका जो भी जीएस से संबंधित पोर्शन है वो मैं कराता हूं, रोज 11 बजे लाइव आता हूं जीएस के इस पोर्शन को कराने के लिए। आपके जो भी जीएस से संबंधित क्वेरी होती है उसे मैं सॉल्व कराता हूं रोज 11 बजे, तो मुझसे भी जुड़ना मत भूलिएगा। प्रश्न पूछा गया है आपसे, काकोरी षड्यंत्र केस किस वर्ष हुआ था? In which year did the Kakori conspiracy case, Kakori conspiracy case take place, कौन सा ईयर है वो? 1920, 1925, 1930, 1935, 1920, 1925, 1930, 1935, कौन सा जो है इसका सही जवाब है? तो इसका जो सही जवाब है यह है बी, 1925। 1925 में जो है काकोरी कॉन्स्पिरेसी केस या काकोरी षड्यंत्र केस जो है वह 1925 में हुआ था। इस बात को जो है आपको याद रखना, याद रखना है। यह प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री में यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार जो है आपसे एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो इसे जो है आपको याद रखना है। अगर आपने इस क्वेश्चन को गलत किया है तो आपको जो है इसे लिखकर रखना है, और जिन्होंने सही किया है उनके लिए तो वेरी गुड, मतलब उनकी जो तैयारी है वह अच्छी है और इसे जो है बनाए रखना है। और जिन्होंने इस क्वेश्चन को सही किया और अन्य क्वेश्चंस को गलत किया है तो जो है आपको उन क्वेश्चंस को लिख के रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, गदर आंदोलन के नेता कौन थे? आपको बताना है जो गदर आंदोलन था इसके नेता कौन थे? हरदयाल, भगत सिंह, मैडम कामा और Shyamji Krishna Varma. Who was the leader of the Ghadar movement? Hardayal, Bhagat Singh, madam Cama और श्यामजी कृष्ण वर्मा कौन थे गदर आंदोलन के नेता? यह आपको बताना है। तो ये जो प्रश्न है आपका, इस प्रश्न का सही जवाब है हरदयाल। देखिए हरदयाल जी ने सोहन सिंह भाकना, सोहन सिंह भाकना के साथ जो है अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को, अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में जो है गदर जो आंदोलन था उसकी स्थापना की थी। तो जो है आपको यह याद रखना है, गदर आंदोलन की जो स्थापना वह हरदयाल और सोहन सिंह भाकना ने मिलकर जो है अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में की थी, आपको यह याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए। अगला प्रश्न है, पर्याप्त मात्रा में कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करनी हो, अगर आपको पर्याप्त मात्रा में कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करनी हो तो व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में खाना चाहिए क्या? मांस, चावल, गाजर और मछली। To get enough carbohydrates a person must eat a sufficient amount meat, rice, carrot और फिश। कौन सा जो है इसका सही जवाब है? प्रश्न पूछ रहा है अगर अच्छा आपको कार्बोहाइड्रेट चाहिए पर्याप्त मात्रा में तो इनमें से कौन सा जो भोजन है आपको करना चाहिए, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका जो सही जवाब है यह है बी, चावल। अगर आप पर्याप्त मात्रा में चावल खाएंगे, अगर आप चावल का भोजन सेवन करते हैं तो आपको पर्याप्त मात्रा में जो है कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति होती है। तो ये जो क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया था कि पर्याप्त मात्रा में अगर कार्बोहाइड्रेट चाहिए तो किस प्रकार का कौन सा भोजन आपको करना चाहिए, तो इसका जो सही जवाब है यह हो जाएगा बी, यानी कि राइस, चावल। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ये आपके सामने, निम्नलिखित तत्वों में से किसकी परमाणु संख्या फ्लोरीन की तुलना में अधिक है? ये तत्व दिए गए हैं आपको चार, इनमें से बताना है किसकी परमाणु संख्या जो है फ्लोरीन की तुलना में अधिक है, यानी कि फ्लोरीन से जो है किसकी परमाणु संख्या अधिक है, यह आपको बताना है। Sodium, beryllium, nitrogen, boron, which of the following elements has a higher atomic number than that of fluorine? Sodium, beryllium, nitrogen, boron, कौन सा जो है इसका सही जवाब है यह आपको बताना है। आपको बताना है किसकी जो संख्या है वह फ्लोरीन की तुलना में अधिक है। तो देखिए सॉरी, तो इसका सही जवाब क्या है उससे पहले हम ये देख लेते हैं किसकी संख्या कितनी है। देखिए सोडियम की संख्या कितनी है, परमाणु संख्या सोडियम की है ग्यारह, नाइट्रोजन की कितनी है, नाइट्रोजन की है सात, बोरोन की कितनी है, बो जो बेरिलियम है इसकी है चार, ठीक है, और जो बोरोन है इसकी है, एक मिनट, बेरिलियम की है चार, सोडियम की ग्यारह, हाँ, और जो फ्लोरीन है इसकी संख्या है नौ, इसकी संख्या कितनी है नौ। तो इसके मुताबिक जो इसका सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा ए, नौ के मुकाबले जो है सात, और बोरोन की शायद है छह, मैं कंफर्म नहीं हूं पर शायद बोरोन की छह है, ये एक बार देखना पड़ेगा। जो बोरोन है इसकी संख्या कितनी है यह एक बार देखना होगा, जहां तक मुझे लगता है छह है, पर फिर भी चलो देखते बाद में देखेंगे। पर इसका जो सही जवाब है वह है ए।
इसका जो सही जवाब है वह है ए। फ्लोरीन की होती है नौ और बाकी की जो है इन सब की जो है नौ से कम है। सोडियम है, इसकी परमाणु संख्या है ग्यारह, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वह हो जाएगा ए, सोडियम। तो इसका जो सही जवाब है वह है ए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगले प्रश्न का संदर्भ देखते हैं। अगला प्रश्न का संदर्भ क्या है, अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है। याद रखिएगा सबसे कम गलनांक किसका है यह आपको बताना है। निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है? Sodium, tin, radon, radium. Which of the following element has the lowest melting point? Sodium, tin, radon और रेडियम। कौन सा जो है इसका सही जवाब है यह आपको बताना है। किसका जो है गलनांक सबसे कम है? तो देखिए सोडियम का गलनांक कितना है, सोडियम का गलनांक कितना है, इसका है 98 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना है याद रखिएगा, सोडियम का जो है 98 डिग्री सेंटीग्रेड। टिन का कितना है, टिन का है 232, 232 डिग्री सेंटीग्रेड। अच्छे से लिख दूं, 232 डिग्री सेंटीग्रेड। सोडियम का 98 डिग्री सेंटीग्रेड, टिन का 232 डिग्री सेंटीग्रेड और रेडॉन, रेडॉन का है माइनस इकहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। रेडॉन का कितना है, रेडॉन का है माइनस इकहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड और रेडियम का कितना है, रेडियम का है 700 डिग्री सेंटीग्रेड। देखिए प्रश्न में पूछा गया निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है। सोडियम का है 98 डिग्री सेंटीग्रेड, टिन का है 232 डिग्री सेंटीग्रेड, रेडॉन का है 71 डिग्री सेंटीग्रेड माइनस में और रेडियम का है 700 degree centigrade. Which of the following element has the lowest melting point? Sodium, tin, radon और रेडियम। तो इसके मुताबिक जो है, जो अभी हमने इनके गलनांक देखे या जिनके मेल्टिंग पॉइंट देखे, उसके मुताबिक जो इसका सही जवाब है यह है सी। रेडॉन का जो है माइनस सेवेंटी वन, बाकी के सभी पॉजिटिव में और काफी अधिक है, तो आपको यह याद रखना है। जो रेडॉन है इसका minus seventy one degree centigrade है, आपको इसके बारे में याद रखना है। सबसे कम गलनांक वाले क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाते हैं, इन्हें भी जो है आपको याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है इनमें से कौन सा विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? आपको बताना है विद्युत का सबसे सर्वाधिक जो सर्वोत्तम चालक है वह कौन सा है? साधारण जल, उबला हुआ जल, समुद्री जल या आसवित जल। अब इसे देखते हैं इंग्लिश में। Which of the following is the best conductor, conductor यानी चालक, ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी. इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट कंडक्टर कौन सा है आपसे पूछा है। साधारण उबला हुआ यानी प्लेन वाटर, मतलब नॉर्मल वाटर, ये गलत आ गया, ये एक minute, normal water, boiled water, sea water और डिस्टिल्ड वाटर या डिस्टिल्ड वाटर, कौन सा जो है इसका सही जवाब है? इसका सही जवाब है सी, समुद्री जल। समुद्री जल जो है वह इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट, इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट कंडक्टर है। इन चार ऑप्शन में सी समुद्री जल, तो इसका जो सही जवाब है वह है सी वाटर और या फिर ये कहें ऑप्शन सी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न का संदर्भ है आपके लिए, हार्मोन इंसुलिन हमारे शरीर में किस ग्रंथि द्वारा निर्मित होता है? जो हार्मोन है, जो हार्मोन देखिए हार्मोन इंसुलिन हार्मोन का नाम है, हार्मोन इंसुलिन हमारे शरीर में किस ग्रंथि द्वारा निर्मित होता है? अग्न्याशय, यकृत, अबटू और अधिवृक्क। The hormone insulin is produced by which gland in our body? Pancreas, liver, thyroid और एड्रिनल। कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा यह आपको बताना है। कौन सा है इनमें से वह ग्रंथि, कौन सी है इनमें से वो ग्लैंड जो इंसुलिन हार्मोन को हमारे शरीर में जो है निर्मित करती है? कौन सा जो है इसका सही जवाब होगा यह आपको बताना है। इसका सही जवाब है ए, अग्न्याशय या पेनक्रीज। पेनक्रीज या अग्न्याशय जो है हमारे शरीर में इंसुलिन हार्मोन को जो है निर्मित करता है। तो आपको ये सब, ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर है यह याद रखना है। याद रखिएगा हम कर रहे हैं SSC gd का मॉक टेस्ट और इस मॉक टेस्ट में जो है हम जो क्वेश्चंस कर रहे हैं ये कर रहे हैं हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो पहले आपकी विगत वर्षों की परीक्षाओं में आए हुए हैं, या ये कहें Previous Year Question या frequently, frequently asked previous year question, यानी कि बार बार पूछे जाने वाले Previous Year Question हम कर रहे हैं इसमें बार बार पूछे जाने वाले Previous Year Question. तो ये जो क्वेश्चन है जो हमने अभी भी किया है या जो हमने इससे पहले किए, ये सभी क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में कई बार पूछे गए। कुछ मतलब एक डेढ़ दो तीन साल में जो भी एग्जाम्स हुए हैं एसएससी की तरफ से या अन्य एग्जाम, उनमें ये प्रश्न कई बार रिपीट हुए हैं। तो इन इस बात को जो है आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ये आपके सामने प्ले स्टेशन, जो कि आप आजकल खेलते होंगे, कई मतलब जो स्टूडेंट्स हैं इनमें से कई के पास जो है प्ले स्टेशन होगा। अब आपको बताना है कि जो आप डेली यूज में लेते हैं प्ले स्टेशन, इसका आविष्कार किसने किया था? एसन जॉर्ड नॉफ, रेनोल्डो बी जॉनसन, केन कुटारागी और इनमें से कोई नहीं। Who invented PlayStation?
Essen Jordanoff, Reynold B Johnson, Reynold B Johnson, Ken Kutaragi Kutaragi और नन ऑफ these. आपको बताना है किसने जो है प्ले स्टेशन का आविष्कार किया था। प्ले स्टेशन पर गेम्स वगैरह खेलते हो ना, तो जो प्ले स्टेशन पर आप गेम खेलते हो उस प्ले स्टेशन का जो है आविष्कार किसने किया था ये आपसे पूछा है। तो इसका जो सही जवाब है यह है सी, केन कुटारागी। ये जो प्ले स्टेशन है जिसका आविष्कार किया था यह किया था केन कुटारागी ने। तो इसका जो सही जवाब है यह है सी। यह आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ है, तो इसके जो है आपके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत अधिक हैं। आपको याद रखना है ये जो क्वेश्चन है यह आपके एग्जाम में आने के चांसेस इसके बहुत अधिक हैं। तो आज आपने जो क्वेश्चन किए 40, आपको कमेंट में लिखकर बताना है कि ये जो 40 क्वेश्चन है इनमें से आपने कितने सही किए हैं। और ये है जो बच्चे हमारे साथ नए जुड़े हैं, जिन्होंने आज पहली बार इस क्लास इस चैनल पर आए हैं, उन बच्चों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है वो ये कि इसी चैनल पर जो है रोज रात आठ बजे आपको मैथ और रीजनिंग की क्लासेस होती है अल्टरनेट डे पर, जिसमें आपको एकदम बेसिक से जो है मैथ और रीजनिंग के कॉन्सेप्ट, फंडामेंटल ट्रिक्स जो है वह बताई जाती हैं। इसमें एक्चुअली में आपको बताया जाता है कि कैसे जो है आप क्वेश्चंस को जो है जो आपके एग्जाम में आएंगे उन्हें टैकल करना है, कैसे उन क्वेश्चंस को देखना है, कैसे उन क्वेश्चंस को जो है आप हल कर सकते हैं, कैसे उनके सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं, कैसे आप बिना पेन पेपर उठाए, क्योंकि एग्जाम में तो टाइम कम होता है ना, तो इतना टाइम तो है नहीं कि एक क्वेश्चन को आप आधा घंटा देंगे, तो कैसे जो आप सेकंडों में क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं, यह आपको इस क्लास में सिखाया जाता है। याद रखिएगा आपकी 25 मिनट जो आपका जो एग्जाम है यह 25-25 के चार भागों में बटा हुआ है। 25 नंबर की आएगी आपकी मैथ, 25 की आएगी आपकी रीजनिंग, यानी कि 50 नंबर जो है आपको इसी एक क्लास से प्राप्त हो जाएंगे। 25 की आएगी आपकी जीएस, जिसमें है करंट अफेयर, स्टैटिक जीके और अन्य सब्जेक्ट, और 25 की आएगी आपकी हिंदी या इंग्लिश। आप जिसमें जिस भाषा में सूटेबल हो, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही जिसमें भी आप सूटेबल हो वह आपके लिए आएगी, इसमें पूछा जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो आपकी एक क्लास होती है वह होती है सुबह सात बजे। कब होती है? सुबह सात बजे। और इस क्लास में कराते हैं करंट अफेयर और स्टैटिक जीके। ये क्लास लेते हैं आपके दिव्य प्रकाश सर, और इसमें जो है आपको करंट अफेयर और स्टैटिक जीके के बारे में पढ़ाया जाता है। इसके अलावा जो बच्चे हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, जो बच्चे हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, ये है इंस्टाग्राम का लिंक, इस पर जो है आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ये है हमारा फेसबुक का लिंक, आप इस पर भी जो है फॉलो कर सकते हैं। और ये है आपका टेलीग्राम का लिंक, ये है आपका टेलीग्राम का लिंक, और ये लिंक बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर जो है आपको पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड कराई जाती हैं। इसके अलावा जो आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको जो है SSC MAKER का ऐप, SSC MAKER का ऐप जो दो कुछ दिन पहले ही आपको लॉन्च कराया गया है, और ये जो ऐप है इस पर आपको मिलेगी फ्री पीडीएफ, फ्री क्लासेस, मतलब क्लास की जो वीडियो है वो फ्री मिलेंगी इस पर। इस पर आपको मिलेगा क्विज, आपको इस पर मिलेगी न्यू वैकेंसीज जो आएंगी, जो मतलब जो वैकेंसीज आती हैं जो गवर्नमेंट निकालती है उनकी जानकारी आपको यहाँ मिल सकती है, मिलेगी, मिल सकती है नहीं मतलब मिलेगी। इसके अलावा भी और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ बुक्स वगैरह जो है, कुछ पीडीएफ वगैरह है वो भी आपको यहाँ प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो ये जो ऐप है बहुत इंपॉर्टेंट ऐप है, इसमें जो है आपको बहुत सी चीज़ें मिल जाएंगी। तो इस ऐप को जो है आपको प्ले स्टोर से जो है डाउनलोड करना मत भूलिएगा इस ऐप को। और इसके बाद जो है ये है ट्विटर का लिंक, आप हमें ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। और ये है सबसे महत्वपूर्ण लिंक, ये है आपके इस यूट्यूब चैनल का लिंक, ये है आपके अपने परिवार SSC MAKER का यूट्यूब चैनल का लिंक। आपको जो है इस लिंक को जो है आपको शेयर करना है, अधिक से अधिक शेयर करना है, अधिक से अधिक बच्चों को जो है इस क्लास को शेयर करना है, इस चैनल जो लिंक है इसे शेयर करना है, जिससे कि ये जो आपका अपना परिवार है SSC MAKER, इससे अधिक से अधिक बच्चे जो है इस क्लास के साथ जुड़ सकें। तो चलिए आज की क्लास को यही समाप्त करते हैं। जय हिंद, कल मिलते हैं।